Welcome friends, स्वागत है आपका अपने चैनल indian kanoon in Hindi में। तो आज की वीडियो में हम एक लेटेस्ट जजमेंट के बारे में बात करेंगे। तो आइए जानते हैं क्या है ये पूरा मामला। इस मामले में 2001 में दोनों पक्षकारों की शादी हुई और फिर इनका एक बेटा भी हुआ। वाइफ ने जब सेक्शन 24 हिंदू मैरिज एक्ट की पिटीशन लगाई तो उस पर वाइफ ने ये कहा कि मुझे मंथली दो लाख रुपए maintenance चाहिए। इसके अलावा बच्चे की पढ़ाई के लिए भी पत्नी ने खर्चे की मांग की। मामले को देखते हुए फैमिली कोर्ट ने पचहत्तर हज़ार रुपये पर मंथ maintenance ग्रांट कर दिया। इस ऑर्डर को हस्बैंड ने चैलेंज किया। हस्बैंड ने कोर्ट में बताया कि maintenance की राशि बहुत ज़्यादा है, वो इतनी राशि देने में समर्थ नहीं है। साथ ही हस्बैंड ने ये भी बताया कि वाइफ ने खुद का बिजनेस भी स्टार्ट किया है। इसमें वाइफ ने कहा कि जब दोनों साथ में रहते थे मुझे वही वाला लाइफस्टाइल चाहिए और पचहत्तर हज़ार रुपये मेरे लाइफस्टाइल के लिए सफिशेंट नहीं है और बच्चे की पढ़ाई का खर्चा भी वाइफ ने मांगा। कोर्ट ने पचहत्तर हज़ार रुपये का अमाउंट बढ़ाकर डेढ़ लाख रुपए कर दिया। साथ ही कोर्ट ने कहा कि बच्चे की पढ़ाई का खर्चा और लिटिगेशन एक्सपेंसेस की वाइफ अधिकारिणी है। साथ ही कोर्ट ने यह भी कहा कि सोशल स्टेटस को मेंटेन भी करना ज़रूरी है। कोर्ट ने यह भी कहा कि ऐसा नहीं हो सकता कि हस्बैंड लग्जरी लाइफ जी रहा है और वाइफ और बच्चा दयनीय लाइफ जिए। ये सारी टिप्पणियां कोर्ट की तरफ से की गई और कोर्ट ने पचहत्तर हज़ार रुपये को इन्हेंस करके डेढ़ लाख रुपए कर दिया। इस जजमेंट का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, वहां पर जाकर आप इसे डाउनलोड करके पढ़ भी सकते हैं। तो I hope दोस्तों इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। तो ऐसे ही कानून से संबंधित जानकारियां पाने के लिए आप मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। वीडियो में लास्ट तक जुड़े रहने के लिए आप सभी लोगों का धन्यवाद।